महंगी चीज़ें खरीद कर अपने घर को ऑर्गेनाइज करने में कोई बुराई नहीं है, पर जो सुकून अपने हाथों से बनाए हुए डी I Y से अपने घर को डेकोरेट करने में और ऑर्गेनाइज करने में मिलता है वो दुनिया की किसी भी महंगी चीज़ में नहीं है। Hello friends, welcome back. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लोग वेस्ट मटेरियल को रीयूज़ करके बहुत ही अमेजिंग से डी I wise बनाएंगे जो हमारे घर को ऑर्गेनाइज करने के साथ साथ डेकोरेट भी करेंगे, फेस्टिव सीजन में भी काम आएंगे और कभी भी हम इनसे अपने घर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। So let's begin. पहले डी I Y के लिए मैंने कार्डबोर्ड के ऐसे तीन पीसेस कट करे हैं। मेज़रमेंट आप अपने हिसाब से रख सकती हैं और इसका जो शेप है वो भी आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। साथ में मैंने ऐसी कुछ पतली पतली पट्टियां भी कार्डबोर्ड की कट करी हैं और अब जो बड़े वाले पीसेस हैं उन्हें मैं फेविकॉल की हेल्प से एक दूसरे में अच्छे से स्टिक कर दूंगी। अब जो पतली पट्टियां हमने कट करी थी उन्हें हम ये बड़े कार्डबोर्ड पीसेस के दोनों ही साइड में कुछ इस तरह से एजेस बनाने के लिए यूज़ करेंगे। इन्हें भी मैंने ग्लू से चिपका दिया और सूखने के बाद हमें कुछ ऐसा पैटर्न मिलेगा। और अब मैंने लिए हैं कुछ ब्राउन पेपर के टुकड़े और उन्हें ग्लू की हेल्प से जो भी इसकी किनारियां खुली हुई हैं उन सब के ऊपर अच्छे से चिपका कर हम इसे सुखा लेंगे। पूरी तरह से सूखने के बाद मैंने वॉल पुट्टी, फेविकॉल और पानी को मिलाकर एक पेस्ट तैयार किया और उससे ही ये पूरा मैं कवर कर दूंगी। इससे इसको एक एक्स्ट्रा स्ट्रेंथ मिल जाएगी और कोई भी कलर इसके ऊपर करेंगे तो वो बहुत अच्छे से निखर के आएगा। और अब बारी है सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट की, वो है कलरिंग। सारे ही एक्रेलिक कलर मैं यूज़ कर रही हूँ। जो भी शेड आपको पसंद है आप उन्हें अप्लाई कर सकती हैं। मैंने यहाँ पर ब्लैक एक्रेलिक कलर को यूज़ करा है। बीच की साइड में मैंने छोड़ दिया है और इसके ऊपर मैं यूज़ करूंगी सबसे पहले फेविकॉल। उसे उंगली की हेल्प से ही स्प्रेड कर दूंगी। और ये एक मैंने प्रिंटेड पेपर लिया है, इसके साइज के हिसाब से ही इसे कट कर लिया और इसे इसमें स्टिक कर देंगे। स्टिक करने के बाद जैसे ये सूख जाता है उसके बाद पूरी ट्रे के ऊपर हम एक कोट क्राफ्ट वार्निश का अप्लाई कर देंगे। सूखने के बाद ये पूरी तरह से तैयार है। इसे अपने घर में कहीं पर भी डेकोरेट कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। रेफरेंस के लिए मैंने कुछ आइडियाज़ ये आपके साथ शेयर करे हैं। आप ऐसी या इससे मिलती जुलती कोई भी ट्रे बना सकते हैं। शेप और साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट ये दिखने में बहुत अच्छी है और बहुत ही कम खर्चे में बनके तैयार हो जाती हैं। बेस्ट मटेरियल भी रीयूज़ हो जाता है।
दूसरे D I Y के लिए मैंने सेलेक्ट करा है ये इस तरीके का एक मेरी किचन में लगा हुआ वॉल आर्ट। ये लकड़ी का एक पैनल है और मैंने इसके ऊपर कपड़े को लगाकर कुछ इस तरीके से इसको डेकोरेट किया था और किचन में यूज़ कर रही थी। तो साथ में मैंने लिए हैं ऐसे कार्डबोर्ड के कुछ पतले पट्टी और इनको ना फोल्ड करके मैं चिपका लूँगी। उसके बाद इसे भी मैं इस वुडन पीस के चारों ही साइड में किनारी बनाने के लिए ग्लूगन की हेल्प से स्टिक कर दूँगी। किनारी बहुत अच्छे से स्टिक हो गई है और अब इसके बीच वाला पार्ट हाइड करने के लिए मैंने बुकरम का एक सर्कल इस तरह से कट कर लिया और इसे इसके बीच में चिपका देंगे फेविकॉल की हेल्प से। अब मैंने सेम प्रीवियस क्लिप्स की तरह वॉल पुट्टी का पेस्ट लिया है और इसे पूरी ट्रे के ऊपर अच्छे से स्प्रेड करेंगे, फैला देंगे और उसके बाद हम करेंगे इसके ऊपर कलर। अगेन मैंने सारे ही कलर्स एक्रेलिक यूज़ करे हैं और जो शेड मेरे पास अवेलेबल थे उन्हीं को मैंने इनके ऊपर पेंट किया हुआ है। आप अपने मन के कोई भी शेड यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं। कलर करने के बाद जब ये पूरी तरह से सूख गई उसके बाद मैंने थ्री डी आउटलाइनर लिया है डार्क ब्लू कलर का और उससे इसके ऊपर कुछ पैटर्न बनाऊंगी सेंटर वाले पार्ट में। पैटर्न बनाने से ही इसका लुक बहुत अच्छा लगने लगा है और दिखने में भी बहुत अच्छी लग रही है। बहुत ईजिली इस तरह की चीज़ें बन जाती हैं और हमें एक्स्ट्रा कोई भी पैसे नहीं खर्च करने पड़ते। हम अपने क्राफ्ट के लिए ऐसे छोटे मोटे आइटम्स तो घर पर रखते ही हैं। वाइट कलर से इसकी एजेस के ऊपर जो भी किनारी है उसके ऊपर हल्की हल्की सी शेडिंग दे दूंगी और सूखने के बाद पूरे के ऊपर मैंने क्राफ्ट वार्निश अप्लाई कर दी। तो अब ये पूरी तरह से तैयार है। हम चलिए इसको डेकोरेट करते हैं अपनी सेंटर टेबल पर। तो बहुत इजीली बन जाती हैं इस तरह की चीज़ें और हमारे घर में जो छोटा मोटा कबाड़ या ऐसे कुछ चीज़ें होती हैं जिन्हें हम रीयूज़ कर सकते हैं, रिवैम्प कर सकते हैं, तो उन्हें अगर इस तरीके से यूज़ करा जाए तो घर के लिए काफ़ी यूज़फुल चीज़ें भी बन जाती हैं और फालतू का घर में जो कबाड़ पड़ा होता है वो भी रीयूज़ हो जाता है। I hope आपको ये वाला वीडियो बहुत पसंद आया होगा। कैसा लगा ये क्राफ्ट कमेंट्स में ज़रूर शेयर करना मेरे साथ। इस D I Y के लिए मैंने सेलेक्ट करे हैं कुछ ऐसे कार्डबोर्ड के बॉक्सेस और इनकी शेप को मैं बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करूंगी, ऐसे ही मैं इसे यूज़ करूंगी। इसके ऊपर मैंने वॉलपेपर लगा दिया है, आप चाहें तो प्रिंटेड पेपर लगा सकते हैं या कपड़े से भी कवर कर सकते हैं।
अब ये डब्बा तो कवर हो चुका है, साथ में ये मेरा एक फ्लोर फैन है जो महीने में मुश्किल से दो या तीन बार यूज होता है, तो इसके कार्डबोर्ड के डब्बे को भी मैंने वॉलपेपर से कवर कर दिया। इसके ऊपर लगा दूंगी कुछ इस तरीके से, तो ये हाइड हो जाता है यहाँ पर और ऊपर से मुझे कोई अलग से कवर डालने की ज़रूरत नहीं। जब चाहिए तो ऐसे ही कवर हटाकर हम इसे यूज़ कर सकते हैं। छोटा वाला बॉक्स मैंने इसके आगे रख दिया है और अब हम इसको डेकोरेट करेंगे थोड़ा सा एक प्रेजेंटेबल लुक प्रोवाइड करने के लिए। ये कुछ प्लेसमैट्स हैं, इन्हें इसके ऊपर रखकर इनके ऊपर हम प्लांटर्स रख देंगे। तो जो भी चीज़ें वेस्ट थी मेरे घर में उन्हें ही रीयूज़ करके मैंने ये लुक अचीव कर लिया है। अगर आपके पास भी कोई ऐसे आइडियाज़ हैं तो आप भी अपने घर को इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो thanks for watching और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।